श्रावन मास में शिव जी के साथ नाग देवता की पूजा का भी विधान है सावन के शुकी पक्ष की पंचमी तिथी पर नाग पंचमी मनाई जाती है इस साल नाग पंचमी का त्योहार 2 अगस्त 2022 को है मान्यता है कि इस दिन भगवान शंकर की विधिवत फूजावर उद्रा विशेक करने वाले भग को सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है जीवन में खुशाली वसुक समरिद्धी का आगमन होता है इस साल नाग पंचमी पर विशेश सयोग बन रहा है नाग पंचमी के दिन तीसरा मंगला गौरी वरत रखा जाएगा सावन मास में सोमवार वरत के साथ ही मंगलवार वरत का भी विशेश में हत्व होता है मंगलवार वरत माता पारवती को समर्पित माना गया है सावन के हर मंगलवार को मंगला गौरी व्रत रखने का विधान है हिंदू धर्म में अनादी काल से नाग को देखता माना जाता है नाग पंचमी के दिल अनंत, वासुकी, शेश, पद्न, कंबल, अश्वतर, शिंदपाल, वित्राष्ट, तक्षक, कालिया और पिंगल इन बारग देव नागू का स्मरंग करना चाहिए मान्यता है कि ऐसा करने से भय ततकाल खत्म होता है कुरुकुल्य हूं फद्स्वाहा, मंत्र का जाप लागदायक माना जाता है कहते हैं कि नाम स्मरंग करने से धन लाब होता है साल के बारह महीनों, इन में से एक-एक नाग की पूजा करनी चाहिए अगर रहू और केतो आपकी कुंदली में अपनी नीच राश्यों व्रिष्चिक, व्रिष्ध, धनू और मिथुन में हैं तो आपको अवश्य ही नाग पंच्मी की पूजा करनी चाहिए कहा जाता है कि दतात्रयजी के 24 गुरू थे, जिन में एक नाग देवता भी थे जन्मी जय के नाग यग्य अर्थात सर्पसित्र से आस्तिक मुनी ने नाग पंच्मी के दिन सभी नागू को अपनी माता मंसादेवी के कहने पर बचाया था पुराणों अनुसार कश्य प्रेशी की पत्ली कद्रू से ही नागू का जन्मी हुआ है जिन में प्रमुक आठ नाग थे अनंद, शेश वासुकी, तक्षक, करकोटक, पद्व, महापद्व, शन्ख और कुलिक इसके अलावा ध्रित्राश्ट्रो और कालिया नाग भी चर्चित हैं यहां हम आपके लिए लाए हैं दस प्रमुक नागू की जानकारी शेशनाग, पौरानिक मान्यताओं के अनुसार शेशनाग पाताल लोग के राजा कहलाते हैं कहते हैं इन्ही के फन पर धर्ती टिकी हुई है शेशनाग भगवान विश्नु की सेवक है रामायन काल में लक्षमन शेशनाग के अफ्तार बताये जाते हैं तो वहीं महाभारत में बलराम को शेशनाग का अंश माना गया है शेशनाग कश्य प्रिशी की पत्नी कद्रों के पुत्र है नाग पंचमी पर इनकी पूँचा का विशेश मेहत्व है वासुकी, भगवान शिप की सेवक वासुकी है समोत्र मंथन के दौरान मंद्राचल परवत को मथनी तथा वासुकी को ही नेती प्रसी बनाया था तो पुर्दाह के समयवे शिप के धनुष की दोर बने थे महाभारत काल में उन्होंने विश्चिगीन को बचाया था तक्षक, महाभारत काल में शिमीत मुनी के शाप के कारण तक्षक नाग ने राजा परीक्षित को दस लिया था तब पिता की वृत्यू का बदला लेने के लिए परीक्षित की पुत्य जनमेजय ने सभी सिर्पों का नाश करने के लिए यग्य किया था ब्रह्म हाजी के वर्दान के कारण आस्तिक मुनी ने इस यग्य को समाप्त करवा कर नागू की प्रांग बचाए इस दिन सावन की पंच्मी तिथी यही बज़े है कि इस दिन नाग पंच्मी का त्योहार मनाया जाता है करकोटक, नागराज करकोटक शिप के गंड थे शिपजी की स्तुति के कारण करकोटक जन में जय के नाग यग्य से बचकर अवन्तिका में छुप गए थे पद्म, पद्म नागू का गोंती नदी के पास के नैमिश नामक्षेत्र परशासन था बाद में ये मनेकुल में बस गए थे असम के नागवंशी इनी के वंच से है महापद्म, विष्णु कुरान में सर्प के विभ्यन कुलों में महापद्म का नाम भी आया है पद्म और महापद्म नाग कुल में विशेश पीती थी शन्क, नागू के आठ मुख्य कुलों में से एक है शंक नागू पर धारिया होती हैं यह जाती अन्य नाग जातियों की अपेक्षा अधिक भुग्धिमान मानी जाती थी कुलिक कुलिक नाग जाती नागू में ब्राहमन कुल की मानी जाती है जिसमें अनन्द भी आते हैं ये अन्यनागू की भातिक अश्यप्रेशी के पुत्र थे लेकिन इनका संबन सीधे ब्रह्माजी से भी माना जाता है। द्रित्राष्ट्र नाग, वासुकी के पुत्र द्रित्राष्ट्र के पास संजीवनी मनी थी। जब अर्जुन कुत्र बब्रवाहन ने अर्जुन का वद कर डिया था तब अर्जुन को जिन्दा करने के लिए बब्रवाहन ने धृत्राष्ट से युद्ध करके वह मनी हासल की थी. इस मनी के उपयोग से अर्जुन पुनर जीवत हो गए थे. कालिया नाग यमुना नदी में निवास करता था उसकी जहर से यमुना नदी का पानी भी जहरीला हो गया था श्री कृष्ण ने जब यह देखा तो उनका कालिया नाग के साथ भयान कर युद्ध हुआ युद्ध में पराजित कालिया नाग को यमुना नदी को छोड़ कर जाना पड़ा था तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको मेरी यह जानकारी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर दिजे और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले